दोस्तों आज हम आपके साथ एक हलवे की रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं बहुत ही कॉमन हलवा है लगभग हर घर में ही बनाया जाता है आज हम बनाएंगे सूजी का हलवा तो चलिए देखते हैं इसके इंग्रेडियंट्स दोस्तों सूजी का हलवा बनाने के लिए हम यहाँ पर लिए हैं बेसिकली इसका मिजर्मेंट का यह है हिसाब की तीनों चीजें सूजी, चीनी और घी यह लगभग बराबर मात्रा में हैं हम यहाँ पर लिए हाफ कप सूजी, हाफ कप चीनी और लगभग उतनी ही क्वांटिटी में हम घी यूज करेंगे इसके अलावा आप कितनी मी मात्रा में ड्राइफ्रूट्स यूज कर सकते हैं यह बिल्कुल आपके च्वाइस के उपर है तो हम यहाँ पर लगभग दो टेबल स्पून के करीब काजू, बादाम और यह किश्मिस यूज कर रहे हैं उसके अलावा फ्लेवर के लिए इलाइची और चीनी इसको पीस के रख लिया था तो यह है हाफ टीस्पून के करीब दोस्तों यहाँ पर हम सूजी का हलवा बनाने के लिए जो सूजी यूज कर रहे हैं उसे हम पहले से ही थोड़ा सा भून के रख लिया है सूखा यह कड़ाई में लगबख 10 मिनट के करीब भून लिया था ऐसा भून है मतलब उसका कलर जो है ज्यादा चेंज नहों ब्राउनिश नहों यह वाइट ही रहे इसको भूनने से फाइदा यह होता है जब भी मार्केट से सूजी आती है तो हम उसे भून के ही रख लेते हैं इसका फाइदा यह होता है कि सूजी में केड़े नहीं लगते हैं अगर आप फ्रेज में नहीं रख रहे हैं बाहर भी रख रहे हैं तो भुनिवी सूजी है अगर तो उसमें कीड़े नहीं लगेंगे दूसरी चीज यह है कि जब भी आपका दिल चाहे कभी भी तो आप तुरंत ही बना सकते हैं क्योंकि भुनने में थोड़ा सा समय लगता है 10-15 मिनट का धीमी आज पर बिल्कुल भुनने में लगबग 10-15 मिन कुछ भी बना रहे हैं तो एक साइड पर गयस पर आप इसे चढ़ा दीजे बिलकुल दीमी आज पर बीच बीच पर चलाते रहें तो रोस्ट हो जाएगी और फिर उसे स्टोर करके रख लीजे तो चलिए आज की सूजी की हलवे की रेसिपी शुरू करते हैं दोस्तों शु दूसरा पैन हम गर्म करते हैं इसमें हम चाशनी बनाएंगे जितनी सूजी हमने ली है लगबख हाफ कप हम लिये हैं तो लगबख देड़ कप के करीब हम पानी डालेंगे जितनी सूजी है उसका तीन गुना पानी डालेंगे यह पानी हो गया है इसमें चीनी डाल देते हैं हमें चाशनी बहुत काड़ी ऐसी कुछ नहीं बनानी है बस चीनी को घुलने तक पकाना है और तब तक हम अपनी सूजी ड्राइफ्रूट्स और इलाइची सब को इकठा भून कर तियार करते हैं गी गर्म हो चुका है मैल्ट हो चुका है तो इसमें थोड़ी सी इलाइची डाल लेते हैं सूजी डालें सूजी तो हमारी भूनी हुई है बहुत अच्छी तरीके से तो हमें बस इसे मिक्स करना है और यह साथ में हम ड्राइफ्रूट्स टाल लेंगे आज धीमी रखें थोड़ी देर हम दो मिनट के करीब इसे भूनेंगे और तब तक चाशनी को भी चलाते रहेंगे बस चीनी मेल्ट हो जाए फिर हम इसे हल्वे में मिला लेंगे जब तब चीनी मेल्ट हो रही है हम इसे बून लेते हैं दोस्तों यह देखें चीनी बिलकुल मेल्ट हो चुकी है डिजॉल्व हो गए यह पानी में अब हम इसे में इसे सूजी में मिक्स कर लेते हैं गयास बंद कर दें और सूजी में डाल कर मिक्स कर लेंगे इसे डाल के अच्छी तरीके से मिक्स करें धककन लगाकर हम इसे पकने देंगे तब तक की जब तक की इसका पानी बिलकुल सूख नहीं जाता इसे हमारी जो सूजी का एक एक दाना बिलकुल खिला-खिला सा तयार होता है तो इसे ऐसे ही पकने देते हैं अभी हलबे का पानी सूखने को है तो जड़ा हम एक बार चेक कर लेते हैं इसे इसे एक बार मिक्स करके फिर इसे दो मिनट के लिए हम धकतेंगे इसका एक एक दाना खूल गया है और खिला-खिला सा तयार हुआ है बस हम इसे एक मिनट के करीब और धकन लगा के पकाएंगे फिर हमारा सूजी का हलबा तयार है बिलकुल एक मिनट हो गया है गया संबंद कर लेंगे यह देखिए हलबा तयार हो गया है नमबढ़िया हलबा बना है इसे एक बार फिर से मिक्स करें और हम इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं हलबा हमारा तयार हो गया अब हम इसे थोड़ा बादाम और पिस्ते की कत्रन से गार्निश कर लेते हैं दोस्तों तयार हो गया हमारा सूजी का हलवा दोस्तों आपने भी जरूर सूजी का हलवा बनाया होगा क्योंकि बहुत ही कॉमन है हर घर में ही बनाया जाती है कोई भी खुशी का मौका हो कुछ भी अच्छा मीठा खाने का मन करें तो सूजी का हलवा फटा-फट बन जाता है और अगर सूजी पहले से भून कर रखी भी है तो और भी जल्दी बन जाता है। पर फिर भी आप मेरी ये रेसिपी ट्राइ करिएगा, कुछ डिफरेंट लगेगा आपको। ट्राइ करिए और अपने सुचा और फीडबैक हमारे साथ शेयर करिए। दोस्तों अगर आपको पसंद आया तो प्लीज लाइक करें और अपने फ्रेंड्स रिलेटिव सभी जानने वालों के साथ इस रेसिपी को जादा से जादा शेयर करें। दोस्तों अगर अपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें और देखते रहे हैं माकीरस्यसे.ड़ पॉम। मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टेक केर।